एम्स यहाँ जिस जगह पर आज उपस्थित है, जहाँ अवस्थित है, वहाँ बने। वहाँ से लेकर के एम्स बनने की यात्रा, एम्स के बाद इसके विस्तार के लिए ज़मीन का जो संघर्ष था, उस संघर्ष के भी मैं साक्षी और सहभागी रहा। और मैंने मेरे सामने बढ़ते हुए इस एम्स को बनते हुए, बढ़ते हुए देखा। और मैं अभिनंदन करना चाहता हूँ मनसुख भाई का कि मैंने इनको थोड़ा सा निवेदन किया था और मेरे छोटे से निवेदन पर एम्स में जो ट्रॉमा सेंटर जिसकी आज बहुत बड़ी आवश्यकता थी, वो ट्रॉमा सेंटर भी साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की लागत का इन्होंने स्वीकृत किया। माननीय प्रधानमंत्री जी के कर कमलों से उसका शिलान्यास हुआ और अब वो बनता हुआ दिखाई दे रहा है और मैं मानता हूँ कि आने वाले एक साल में वो पूरा होगा। आज का दिन निश्चित ही हम सब के लिए अत्यंत सौभाग्य का दिन है। जब माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जिस तरह से चिकित्सा का परिदृश्य देश में बदल रहा है, जिस तरह से विश्व स्तरीय चिकित्सा देश में, चिकित्सा की सुविधाएँ देश में जिस तरह से बढ़ रही हैं, उनका एक छोटा सा नमूना हम सब ने कि आप सब की उपस्थिति में ऐसे गरिमामयी कार्यक्रम में कितने सारे विस्तार जो है आज उनका उद्घाटन या शिलान्यास सम्माननीय मंत्री जी के करकमलों से आज यहाँ हुआ है। स्वास्थ्य के सेवाओं के दृष्टिकोण से निश्चित ही आज का दिन अत्यंत महत्वपूर्ण है। आज का दिन और भी महत्वपूर्ण इसलिए है कि आज हम एक ऐसे कन्वोकेशन, ऐसे दीक्षांत समारोह में हम सब लोग खड़े हैं, जिस दीक्षांत समारोह के बाद में बहुत सारे लोग जो आज ग्रेजुएट होकर के अपनी एक नई यात्रा का शुभारंभ करने वाले, और वो यात्रा एक ऐसे कालखंड में जब देश बदलाव की ओर है, एक ऐसे कालखंड में जब हमारा देश बदल रहा है और असीम संभावनाओं की ऊर्जा को लेकर के, अपनी असीम संभावनाओं की अपेक्षा को लेकर के एक आत्मविश्वास के साथ माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में विकसित होने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने देश का प्रधानमंत्री बनने के साथ ही जिस संकल्प के साथ में काम करना प्रारंभ किया था कि एक तरफ गांव, गरीब, किसान, पीड़ित, शोषित, इन सब के जीवन में परिवर्तन लाना, उनको सामान्य मूलभूत आवश्यकताओं की चुनौती से उबारना, और दूसरी तरफ भारत को विकसित करने के लिए एक विकसित देश के अनुरूप अवसंरचनाओं का, इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करना, वो चाहे फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे जो है हाईवेज़ होंगे, रेलवेज़ होंगे, चाहे वेटलैंड्स एंड वाटरवेज होंगे, या उसके अतिरिक्त चिकित्सा की सुविधाएँ और अन्य सुविधाओं के क्षेत्र में भी जिस तरह से देश में अभूतपूर्व क्रांति और परिवर्तन का दौर चल रहा है, इस ट्रांसफॉर्मेशन के समय में आप सब लोग बहुत, जितने जिन लोगों को आज ग्रेजुएशन सेरेमनी हो रही है, वो सब लोग आज यहाँ से ग्रेजुएट होकर के जाने वाले हैं। निश्चित ही एक ऐसे महत्वपूर्ण पल का एक बार फिर मुझे साक्षी बनने का सौभाग्यपूर्ण अवसर मिला है। मैं हृदयपूर्वक एम्स के सभी मैनेज-, मैनेजमेंट को उसके लिए धन्यवाद देता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। मित्रों, एक ऐसे कालखंड में हम सब लोग हैं जब हमारा देश बदल रहा है, और ये बदलाव जो है ये केवल भारत के लिए बदलाव नहीं है, भारत का बदलाव पूरे विश्व के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाला है। ऐसे समय में हम सब लोगों को एक काम करने का सौभाग्यपूर्ण अवसर मिला है और विशेष रूप से ऐसे डॉक्टर्स को जिनको इस समय में अपने जीवन का प्रारंभ करने का अवसर मिला है, जब देश बदल रहा है वो बदलाव के सहभागी हो सकते हैं, जो बदलाव के साक्षी ही नहीं केवल बदलाव के रचयिता हो सकते हैं। राजस्थान में भी चिकित्सा का परिदृश्य बदला है। माननीय प्रधानमंत्री जी की ये घोषणा कि देश के प्रत्येक जिले में एक एम्स बनना चाहिए, राजस्थान के सभी तैंतीस जिलों में एम्स मेडिकल कॉलेजेस बनना चाहिए। राजस्थान के सभी तैंतीस जिले जो पुराने थे उन सब में मेडिकल कॉलेज बने, लेकिन पिछली सरकार ने जिलों की संख्या बढ़ाई है, तो मुझे लगता है कि मनसुख भाई आपका काम अभी और बढ़ने वाला है। अब उन्नीस ज़िले और बढ़ गए, उन्नीस मेडिकल कॉलेजेस राजस्थान में अब जिलों की घोषणाओं के अनुरूप हमको बनाने ही होंगे। तो उस दिशा में भी हम निश्चित रूप से सकारात्मक काम करेंगे, उस दृष्टिकोण से हम सोचना प्रारंभ करेंगे और आने वाले समय में मेडिकल हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और मेडिकल एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को और अधिक जो है ताकतवर बनाने के लिए हम सब लोगों को काम करने की आवश्यकता है। एम्स Jodhpur का जब विस्तार का क्रम चल रहा था, इसी क्रम में अभी जब वीडियो दिखाया जा रहा था तब था कि एक धर्मशाला का निर्माण एक जगह पर कहीं किसी एम्स में हुआ है। मैंने एम्स के डायरेक्टर साहब से, ईडी साहब से बात की थी। Jodhpur के एम्स की जब हमने प्लानिंग किया था उस समय भी jodhpur aiims में प्रोविज़न किया था कि एक ऐसी जगह रखी जाए जहां पर जो पेशेंट्स आते हैं उनके अटेंडेंट्स को यहाँ पर रखा जा सके, उनको सुविधा प्राप्त हो सके। और सामान्यतया दूर दराज से, ग्रामीण अंचल से जो पेशेंट्स आते हैं उन पेशेंट्स में सामान्यतया चिकित्सा पूरी होने के बाद में आप सात दिन बाद में वापस लौट करके एक बार आइए दिखाइए, पाँच दिन बाद में आकर के एक बार आपको दिखाना, इस तरह के जो है उनको निर्देश के साथ में हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया जाता है। गांव का आदमी दूर दराज के क्षेत्र से आता है, उसको न तो वो पाँच दिन के लिए जा सकता है, न पाँच दिन बाद में वापस आने में भी उसको अत्यंत कष्ट भी होता है, बहुत सारा धन भी खर्च होता है। मैंने डी मार्ट वाले राधाकिशन दमानी जी से बात की थी, उनसे निवेदन किया था और मैं आज इस गरिमामयी अवसर पर ये आप सबके सामने अत्यंत प्रसन्नता के साथ में साझा करना चाहता हूँ कि उन्होंने इस बात के लिए अपनी स्वीकृति सहमति प्रदान की है कि वो सौ करोड़ रुपए jodhpur aiims में इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए अपने C S, C S R fund में से देंगे। निश्चित ही jodhpur aiims के लिए, जो jodhpur aiims जिसके होने का एहसास मुझे तो रोज़ ही होता है, दिन में कम से कम दस बार मुझे कम टेलीफोन आता ही होगा कि एम्स में भर्ती कराना है उसको लेकर के, लेकिन एम्स Jodhpur में होने का एहसास कोविड की आपदा के समय हुआ था।
हज़ारों हज़ार लोग ऐसे होंगे जिनका एम्स में इलाज हुआ और वो सकुशल स्वस्थ होकर के वापस अपने घर लौटे। निश्चित ही एम्स ने जिस तरह की सेवाएं दी Jodhpur के लोगों, मैं Jodhpur के लोगों की तरफ से, मारवाड़ के लोगों की तरफ से, एम्स के परिवार के हर सदस्य, यहाँ जो सिक्योरिटी का छोटा सा गार्ड होगा उससे लेकर के जो नर्सिंग कर्मचारी होंगे जिन्होंने रात दिन यहाँ काम किया होगा, यहाँ के डॉक्टर्स, मैनेजमेंट स्टाफ, सबका हृदयपूर्वक इस अवसर पर अभिनंदन करना चाहता हूँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ। क्योंकि एम्स की आपदा के बाद में पहली बार मुझे एम्स परिवार के साथ में बैठने का अवसर मिला है। मैं हृदयपूर्वक उनका अभिनंदन करता हूँ कि उनके होने से, उनकी सेवाओं से, उन रेजिडेंट डॉक्टर्स ने, जिनमें से बहुत सारे लोग आज यहाँ ग्रेजुएट होकर के जा रहे हैं, उन लोगों ने अपनी पढ़ाई के साथ साथ में अपने स्वास्थ्य को, अपने जीवन को खतरे में डाल करके जिस तरह की सेवा इस क्षेत्र के लोगों की की थी, मैं कृतज्ञ होकर, कृतज्ञ मन से आपका अभिनंदन करता हूँ, आप सबका अभिवादन करता हूँ। आने वाले समय में भी इसी तरह से इस एम्स का और आगे विस्तार हो और अभी सम्मान के साथ जैसा वीडियो में दिखाया गया कि एम्स Jodhpur जो है, it is the second most preferred institute among the AIIMS of, uh, of our country. उन 25 में से दिल्ली के बाद में दूसरा सबसे ज़्यादा प्रीफर किया जाने वाला एम्स है। और मैं विश्वास के साथ मैं कह सकता हूँ, जो टीम आज यहाँ काम कर रही है उनकी ताकत के, उनके भरोसे के आधार पर कह सकता हूँ, वो समय ज़्यादा दूर नहीं है कि जब हम पहले नंबर पर होंगे। हमारा Jodhpur का एम्स जो है हिंदुस्तान में पहले नंबर पर होगा। मैं सारे ऐसे मेडलिस्ट जिन लोगों को आज सम्मानित किया गया उन सबको हृदयपूर्वक बधाई देना चाहता हूँ। सारे ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट्स को भी बधाई देना चाहता हूँ। और अपनी बात समाप्त करूँ उससे पहले उनसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, that take pride in how far you have come so far and have faith in how far you can go, but please don't forget to enjoy this journey. अभी हाल ही में मैंने थोड़े दिन पहले वीडियो देखा था स्टीव जॉब्स साहब को जब स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में की ग्रेजुएशन सेरेमनी में बुलाया गया था, और वो जो 15 मिनट का उनका भाषण है, मैं कहूँगा कि सारे स्टूडेंट्स को, युवाओं को वो निश्चित रूप से देखना चाहिए। ये जीवन में असफलताओं के साथ में जीना और असफलताओं को सफल के होने के बावजूद भी जीवन में सफल होना, उसके लिए वो अत्यंत प्रेरक है। मैं आप सबको हृदयपूर्वक शुभकामनाएं देते हुए कहूँगा कि be bold and be courageous and be your best. Thank you very much.